उसके बाद में आता है ट्रैक बॉल। ट्रैक बॉल क्या होता है? ट्रैक बॉल जो होता है ना, ऐसा होता है, कुछ कुछ आपको दिख रहा होगा कि कुछ कुछ माउस जैसा होता है, लेकिन इसके ऊपर टॉप पे जो होती है ना एक राउंड कलर की राउंड जो होती है बॉल होती है, ठीक है। The track ball looks like an upside down mouse. कि इसमें भी इसने ऐसे ही बताया कि ट्रैक बॉल जो होती है वो किसकी तरह दिखती है, माउस की तरह दिखती है। Here you have to move the wheels to make the pointer go. इसमें क्या होता है, एक बॉल होती है, ठीक है, एक व्हील होता है, एक पहिए जैसा होता है। तो अगर हम उसको ना रख, रख के और गोल गोल घुमाते हैं ना, तो वो जो पॉइंटर होता है ना वो उसके साथ घूमने लगता है in the direction you want, और जिस भी डायरेक्शन में हम चाहते हैं उसमें घूमने लगता है। जैसे आगे घुमाएँगे तो वो ऊपर जाता है, और पीछे अगर हम उस बॉल को घुमाते हैं पीछे की तरफ जब हम घुमाते हैं तो वो नीचे आने लगता है, इस तरह से, ठीक है। It is used in place where there is no flat surface to move the mouse. और ये पता है ये जो ट्रैक बॉल है ना, ये यूज इसलिए किया जाता है कि, कि माउस को जो है ना नीचे, उसके नीचे बैक साइड में ना प्लेन, बिल्कुल प्लेन सरफेस चाहिए होता है, बिल्कुल ऐसे ऊँचा नीचा और ऐसा सरफेस नहीं चाहिए होता है। उससे क्या होता है कि वो मूव नहीं कर पाता, वो काम नहीं करता है माउस। तो ऐसी जगह पे जहाँ पे ऐसी जगह नहीं होती है, ऐसा अवेलेबल नहीं होता है कि जो ना नीचे सरफेस बिल्कुल प्लेन हो, तो उस जगह, उसकी जगह पे फिर माउस की जगह पे किसको यूज किया जाता है, ट्रैक बॉल को यूज किया जाता है, ठीक है। It is used in video games, और ये मोस्टली किसमें कहाँ यूज किया जाता है, वीडियो गेम्स में यूज किया जाता है, ठीक है। उसके बाद में आता है joystick. Joystick, the joystick can be use to move the cursor rapidly about on the screen. अब जो जॉयस्टिक जो ऐसा दिख रहा है, ठीक है, ये भी क्या काम आती है, ये कर्सर को मूव करवाने में काम आती है, जो स्क्रीन पे हमें दिखाई देता है। It is used for playing games, और इसके अलावा ये हम जो गेम खेलते हैं ना वीडियो गेम्स, उसमें भी ये काम आती है। It can move in eight direction, और ये एट डायरेक्शन में कर्सर को मूव करवा सकती है, मतलब ये इसका एट डायरेक्शन होते हैं, ठीक है। And has buttons attach for extra function, और इसके साथ में बहुत सारे बटन्स होते हैं, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, ठीक है, इस पिक्चर में। तो ये इसके अलावा इसमें बहुत सारे और भी फीचर्स होते हैं, और भी फंक्शंस होते हैं जो यूज आते हैं, ठीक है। उसके बाद में आता है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन मतलब कुछ इस तरह का होता है, ठीक है, समझ में आ रही है। The microphone is use to input sound, it is use to record sound. Microphone जो होता है वो um, कोई भी साउंड डालने के लिए, अगर computer में कोई साउंड डालना है तो उसमें यूज आता है, ठीक है, और कोई भी साउंड अगर रिकॉर्ड करना है तो उसमें भी यूज आता है, ओके। उसके बाद में आता है वेब कैम। वेब कैम इस तरह से होता है। वेब कैम के बारे में तो आपने कई बच्चों ने सुन भी रखा होगा, ठीक है। The web cam is use to capture images so that person sitting far away can see the images on his computer. It most commonly use in video conferencing where people can see and talk across the globe. अब क्या होता है, ये जो वेब कैम जो होता है ये क्या काम आता है, ये पिक्चर्स को कैप्चर करता है, पिक्चर्स लेता है और एक जगह से एक computer से दूसरे computer में ट्रांसफर कर देता है, ठीक है। और ये मोस्टली कभी यूज आता है जब जैसे आपकी कोई रिलेशन रिलेशन में होता है जो बहुत दूर रहता है, जैसे अमेरिका रहता है या आउट ऑफ इंडिया रहता है, ठीक है। आउट ऑफ इंडिया जब रहता है तो हम उसको वेबकैम के थ्रू घर पे बैठे, आजकल तो वीडियो कॉलिंग हो गई है, लेकिन फिर भी जो ये वेबकैम है एक जगह से दूसरी जगह, मतलब आउट ऑफ इंडिया, आप देश से बाहर जो लोग रहते हैं उनसे फेस टू फेस आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हो, बात कर सकते हो, ठीक है। ये तो होती है हमारी इनपुट डिवाइसेस। अब हम बात करते हैं आउटपुट डिवाइसेस के बारे में, ठीक है।
Output devices give the result of processed computer data. जो आउटपुट डिवाइसेस होती हैं, जो भी प्रोसेसिंग होती है computer में, ठीक है, आ, उसका रिजल्ट हमें देती हैं, उसके थ्रू हमें रिजल्ट मिलता है। समझ में आया? जैसे हमें अगर computer में कोई इन्फॉर्मेशन देनी होती है तो हमें इनपुट डिवाइसेस का यूज़ करना ही करना पड़ता है। वैसे ही अगर हमें computer से कोई रिजल्ट चाहिए तो हमें आउटपुट डिवाइसेस के थ्रू वो मिले, हमें मिलता है, ठीक है। अब आउटपुट डिवाइसेस कौन कौन सी होती है वो हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। Various output devices are available to get information from a computer. अब ये बोल रहे हैं कि बहुत सारे डिवाइसेस होती हैं आउटपुट डिवाइसेस जो हमको computer से जिनका रिजल्ट मिलता है, ठीक है। अगर हम सबसे पहले बात करें तो मॉनिटर, मॉनिटर आपको पता है कि ऐसा होता है टीवी जैसा दिखने वाला, ठीक है, जिस पे आप काम करते हैं। The monitor is the most commonly used output device. जो मॉनिटर होता है ना वो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। It takes the information and displays it on the screen. जब हम इसे कोई कमांड देते हैं तो ये जो भी इन्फॉर्मेशन होती है ना ये स्क्रीन पे दिखा देता है हमें सारी, जो भी आउटपुट हमें होता है ना, रिजल्ट जो होता है, जैसे हमने किया टू प्लस टू, अगर उसको कमांड देते हैं तो वो रिजल्ट हमें दिखा देगा अपनी स्क्रीन पे कि हाँ इसका आंसर क्या होगा, फोर होगा, ठीक है, इस तरह से। The output seen on the monitor is known as soft copy. और जो हमें अपनी स्क्रीन पे जो दिखाता है ना वो होता है सॉफ्ट कॉपी। क्या होती है उसको, क्या बोलते हैं, सॉफ्ट कॉपी। अगर हम उसको पेपर में, पेपर में उसको निकलवा लेते हैं तो वो क्या हो जाती है, हार्ड कॉपी हो जाती है। समझ में आई बात? सॉफ्ट कॉपी क्या होती है और हार्ड कॉपी क्या होती है। देखो आपको कोई अगर बोलते हैं सॉफ्ट कॉपी, सॉफ्ट कॉपी का मतलब क्या होता है कि वो सिर्फ हमें स्क्रीन पे शो हो रहा है, ठीक है। और अगर हार्ड कॉपी की हम बात करते हैं तो वो क्या होता है कि हमें वो पेपर में वो जो इमेज है या जो भी डेटा है वो हमें पेपर में मिल चुका है। समझ में आ गया? उसके बाद में आता है printer. It is another most commonly used output device. ये, ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली आउटपुट डिवाइस है। It takes information from the computer and prints it out. ये ना, अ, ये जो अभी मैंने बताया ना हार्ड कॉपी के बारे में, तो ये जो सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में चेंज करने का काम जो है ना प्रिंटर करता है। जैसे हमने ना मॉनिटर पे देख लिया कोई भी ना, अ, कोई भी डेटा जो हमें लेना है मॉनिटर पे देख लिया, या कोई पिक्चर देख ली, जैसे आपने ट्री की एक पिक्चर देख ली कि हमें ये ट्री की पिक्चर है जो हमें अपने प्रोजेक्ट में यूज़ करनी है, तो आपने इसमें देख ली। अब आपको क्या करना है, ये तो सॉफ्ट कॉपी हमने देखी, अब इसको है ना हार्ड कॉपी में कन्वर्ट करना है, तो हमें अगर प्रिंटर से हमें वो हार्ड कॉपी, अ, इसके थ्रू हमें वो, अ, मिल जाएगी, ठीक है, वो पेपर में प्रिंट होकर हमारे सामने आ जाएगी। समझ में आई बात? तो ये क्या काम करता है, ये काम करता है कि जो भी इंफॉर्मेशन computer, अ, मॉनिटर पे होती है computer उसको देता है, तो computer कि वो इन्फॉर्मेशन को पेपर पे लेकर आना, प्रिंट, प्रिंट आउट उसका निकालना, वो काम क्या करता है, अ, ये जो प्रिंटर है वो करता है, ठीक है। So that you can see it, the printed copy of the output is called the hard copy. इसलिए हम कह सकते, जैसा मैंने पहले ही बताया था कि हार्ड कॉपी क्या होती है, तो जो, अ, प्रिंटर जो प्रिंटेड कॉपी निकालता है ना पेपर पे, उसको ही हम हार्ड कॉपी बोलते हैं। सॉफ्ट कॉपी आपको समझ में आ गई, हार्ड कॉपी भी आपको समझ में आ गई, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं स्पीकर्स की। A computer uses speakers to play sound and the music from the information it has, ठीक है। अब जैसे computer क्या काम करता है, अगर कोई भी हमें म्यूजिक चलाना हो, कोई सॉन्ग चलाना हो, कोई भी गाना, कुछ भी जो हमें डांस के लिए चाहिए, या कोई वीडियो गेम में म्यूजिक जो बैकग्राउंड म्यूजिक होता है, अगर हमें उसका साउंड इफेक्ट चाहिए तो हमें क्या यूज़ करने पड़ेंगे, स्पीकर्स यूज़ करने पड़ेंगे, ठीक है।
समझ इसके अलावा ये तो आप वैसे भी देखते होंगे कि वैसे भी यूज़ होते हैं तो ये भी बहुत कॉमन है। उसके बाद में headphones headphones are used for listening to music और monitoring live performance and audio tracks अब जो क्या होता है ना हेडफोन्स इस तरह से होते हैं, ठीक है? आजकल लोग ना इसको फ़ोन्स पे भी लगा के रखते हैं, ठीक है? तो हेडफोन्स जो काम करते हैं ना, वो हमें म्यूज़िक सुनने के लिए, है ना? और लाइव परफॉर्मेंस जो होती है उनको देखने के लिए, या फिर कोई ऑडियो ऑडियो होता है, ऑडियो और वीडियो का मतलब समझ में आता है ना? वीडियो जो हमें सुनाने, सुनाई देने के साथ साथ हमें दिखाई भी देता है, और ऑडियो जो हमें सिर्फ़ सुनाई देता है, ठीक है? तो ऑडियो सुनने के लिए हम हेडफोन्स का यूज़ करते हैं, ठीक है? और ये मोस्टली इसलिए यूज़ किया जाता है कि जब हम नहीं चाहते कि हमारे आसपास वाले उस सॉन्ग को, जैसे हम स्पीकर पे है तो अगर स्पीकर यूज़ करेंगे तो वो सबको सुनाई देगा, ठीक है? और अगर हम हेडफोन्स यूज़ करेंगे तो हमारे सिर्फ़ वो हमारे ईयर्स पे लगा होता है तो वो सिर्फ़ हमें सुनाई देगा, ठीक है? तो इस तरह से हेडफोन जो होता है वो यूज़ होता है। उसके बाद में आता है सीपीयू की बात अगर हम करते हैं तो सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। The central processing unit is the brain of the computer. जो सीपीयू होता है ना, सीपीयू कुछ इस तरह का होता है, ये computer का ब्रेन होता है। ब्रेन मतलब जैसे हमारी बॉडी में ब्रेन होता है ना, तो ब्रेन हमारी पूरी बॉडी को लीड करता है, हमारी पूरी पूरी बॉडी को जो भी काम करना होता है यही कमांड करता है, हमारा ब्रेन कमांड करता है कि हाँ भाई अब भूख लगने लगी है, ठीक है। इससे हमें ब्रेन अगर नहीं होगा तो पता ही नहीं चलता है कि क्या हो रहा है हमारी बॉडी में। तो ब्रेन जो होता है ना वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारी बॉडी का। तो अब आप समझ लो कि जो computer का ब्रेन होता है ना वो क्या होता है, सीपीयू, मतलब सीपीयू सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है इसका। It controls all the functions of a computer, और ये computer के जितने भी फंक्शंस होते हैं ना इसके थ्रू होते हैं, ठीक है। यही उन सारे फंक्शंस को करवाने में सबसे मेन जो पार्ट होता है ये प्ले करता है। It does all calculation and displays the result on the monitor. ये जितने भी कैलकुलेशन जो होते हैं, जितने भी चीज़ें होती है वो इसके अंदर होती है, सिर्फ दिखाई हमें कहाँ देती है, मॉनिटर पर दिखाई देती हैं, ठीक है। It also stores a lot of information. इसके अलावा इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन स्टोर रहती है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन सेव रहती है। हम तो बोल हम सोचते हैं कि ना स्क्रीन पे सेव रहती है, बट वो कहाँ रहती हैं, सीपीयू में सेव रहती हैं। A CPU is made of made up of three main parts. और ये जो है ना सीपीयू, इसके ये सबसे मेनली कितने पार्ट से बना होता है, तीन पार्ट से बना होता है, ठीक है। और जिन जिनका नाम क्या है, एम यू, सी यू और A L U. M U, C U और एल ए एल यू, ठीक है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं एम यू. एम यू का फुल फॉर्म क्या होता है, मेमोरी यूनिट, मेमोरी यूनिट, ठीक है। In M U we can store information और data according to our need. अब एम यू में हम क्या करते हैं, जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है, जितना भी हमारा डाटा होता है, जो भी हमको सेव करना होता है, पिक्चर्स होती है, इमेजेस होती है, फिल्म्स होती हैं, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है, वो हम इसमें हमको इसकी ज़रूरत पड़ती है वो सब कुछ सेव करने के लिए। The information can be change and recalled on the screen when needed. और हम उस इंफॉर्मेशन को अगर लेना चाहते हैं तो हम ये वो जो हमें स्क्रीन पे जो दिखाता है ना वो काम कौन करता है, एम यू ही करता है, क्योंकि एम यू के अंदर ही क्या होती है, सेव होती हैं चीज़ें। The data and instructions are also stored in the memory unit which are to be processed. और जो डाटा और इंस्ट्रक्शन होते हैं वो कहाँ स्टोर होते हैं, मेमोरी यूनिट में भी, मेमोरी यूनिट में सेव होते हैं विच are to be और जो कि प्रोसेसर चलते रहते हैं, ठीक है? उसके बाद में आता है सी यू सी यू होता है कंट्रोल यूनिट सी यू का फुल फॉर्म क्या होता है? कंट्रोल यूनिट होता है। The C U controls and manages the working of all the parts of a control computer अब सी यू क्या करता है? इसका नाम से पता पड़ रहा है कि कंट्रोल यूनिट ये कंट्रोल करता है, ठीक है? तो computer में जितने भी काम होते हैं ना, जितने भी काम, उनको सबको मैनेज करना, उनको सबको कंट्रोल करना मतलब कोई मतलब अनवांटेडली तो नहीं हो रहा है या फिर कमांड नहीं मिल रहा, फिर भी फिर भी हो जा रहा है तो वो सब सारी चीज़ें जो है कंट्रोल करता है ना, वो कौन होता है? सी यू होता है, ठीक है? Now turn your page अब लास्ट जो पॉइंट है हमारा वो है ए एल यू ठीक है? ए एल यू का मतलब क्या होता है? Arithmetic logic unit arithmetic arithmetic का मतलब है मैथ से रिलेटेड जो है, वो है, ठीक है? The A L U performs all arithmetic calculations like addition subtraction multiplication and division जो ए एल यू जो है ना, वो क्या काम करता है? जितने भी अर्थमेटिक कैलकुलेशन होते हैं मतलब मैथ से रिलेटेड जितने भी कैलकुलेशन होते हैं, वो डिवीजन होते हैं सब्सट्रैक्शन होते हैं मल्टीप्लिकेशन होते हैं या डिवीजन या एडिशन होते हैं, जो भी होते हैं, वो सारा काम कौन करता है? ए एल यू करता है, ठीक है? It also perform logical operation like finding the greater number इसके अलावा ये लॉजिकल जो काम होते हैं ना लॉजिक्स वाले जो क्वेश्चन होते हैं, वो भी सॉल्व करते हैं। जैसे ग्रेटर नंबर हो गया स्मॉलर नंबर हो गया ग्रेटर देन इक्वल टू ऐसा हो गया जो आप अपनी मैथ्स बुक में पढ़ते हैं। लेस देन इक्वल टू और equal to and not equal to numbers मतलब जो मैथ्स के रिगार्डिंग जितने भी काम होते हैं, जितने भी क्वेश्चन होते हैं, उनको सॉर्ट आउट कौन करता है? ए एल यू करता है, ठीक है? सो, आप लोगों को समझ में आ गया हो कि computer के पार्ट्स कौन कौन से होते हैं जो हमने पढ़ लिए हैं। मतलब इनपुट डिवाइसेस होती हैं आउटपुट डिवाइसेस होती हैं ठीक है? इनपुट डिवाइसेस क्या करती हैं? इनपुट डिवाइसेस हम जो भी कमांड करते हैं वो इनपुट डिवाइसेस के थ्रू करते हैं ठीक है? और computer जो भी हमें रिजल्ट देता है वो किसके थ्रू देता है? आउटपुट डिवाइसेस के थ्रू देता है ठीक है? उसके अलावा एक सीपीयू होता है। सीपीयू सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है computer का computer का ब्रेन होता है ठीक है? तो आज हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी हैं इसमें। तो यहाँ आपका जो फ़र्स्ट चैप्टर ना वो कंप्लीट होता है ठीक है? So that's all for today bye bye.